डिफाल्टरों के खिलाफ बिजली बोर्ड हुआ सक्त विशेश केमपेंज लागर रिकावरी शुरू की ग्यात रहे अमबाला केंट सब डिविजन में डिफाल्टरों की सुचील लगादार बढ़ती जा रही है जिसको लेकर बिजली विभाग ने सक्ती दिखाते हुए विशेश केमपेंज जलाकर डिफाल्टरों से रिकावरी शुरू की जो कि पिछले एक महीने में ही बिजली विभाग ने 9,28,000,000 रिकावरी डिफाल्टरों से बसूल की है इस campaign के बारे में बताते हुए अमाला बिजली सब डिवीजन एक से अधिकारी ने बताया कि हमारी डिवीजन के अंतरगत आने वाले ये सब सेशनों में डिफाल्टरों के तादात काफी बढ़ गई थी जिसको लेकर विभाग ने एक special campaign चलाया और उस campaign के अंतरगत एक महीने म नो करोड़ 28 लाख रवे की recovery डिफाल्टरों से की गई है उन्होंने बताया कि आगे भी ये campaign जारी रहेगा पिछले महीने भी हमने 3840 कंजूमरों से 9 करोड़ 28 लाख रवे रिकवर किया है डिफाल्टिंग जो हमारे connected थे और ये आगे भी जारी रहेगा और सभी से हम रिक्वेस्ट करते हैं कोई डिसकनेक्शन की नौबत ना और विजली उनकी बादीज न रहेए तो इसमें सब्डिजन नमर वन है टू है बव्याल है ब्राड़ा है केश्री है उनकी सब की मिला की recovery है हम बिल्कुल बीच बीच में बिजली चोरी के campaign हम चलाते रहते हैं पिछले हमने Saturday को भी 23 चोरियां हमने जैसे पकड़ी हैं और उनके करीवन आट लाग के करीवन पर खबना महरेणा के लिए अंबाला से पारूलगर की रिपोर्ट